Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने वाले हैं पनीर की बहुत ही क्विक वाली रेसिपी, जिसे बनाना बेहद ही आसान है और साथ ही ये बहुत ही डिलीशियस बनती है। चाहे कोई बिगनर हो या बैचलर, तो सभी के लिए ये बनाना काफ़ी आसान होगा। इसे आप अपने गेस्ट मेनू में भी शामिल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो यहाँ मैंने कढ़ाई में ले लिया मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम डाल देंगे थोड़े से कूटा हुआ साबुत धनिया, तेज़पत्ता और कुछ खड़े मसाले, लौंग, इलायची और दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा। बस एक सेकेंड के लिए भुनेंगे और फिर डाल देंगे 2 मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज। तो जो खड़े मसाले मैंने डाले हैं उससे सब्जी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। तो यहाँ 1/4 कप मैंने दही लिया है और उसमें डालेंगे सूखे मसाले, हल्दी, धनिया, जीरा, स्वाद के अनुसार लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर। इन सभी चीज़ों को मिलाकर एक स्मूथ सा पेस्ट तैयार करेंगे। सारे मसालों की जो क्वांटिटी है वो मैं डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए एक स्मूथ सा बैटर हमारा तैयार हो चुका है। तो यहाँ पे प्याज भी ब्राउन हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे 7 से 8 लहसुन और आधा इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके मैंने डाला है। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या दरदरा कूट के भी डाल सकते हैं, जो आपको आसान लगे उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। एक हरी मिर्च को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर मैंने डाल दिया है। अब डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे कि सब्जी का कलर काफ़ी अच्छा हो जाएगा। 1 मिनट के लिए सारी चीज़ों को भूनेंगे और फिर डाल देंगे 2 मीडियम साइज़ का टमाटर, इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कटा हुआ। अब टमाटर डालने के बाद 1/4 टीस्पून के लगभग हम डाल देंगे नमक, ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। नमक डालने के बाद गैस को बिल्कुल लो पे कर देंगे और इसे 1 से 2 मिनट के लिए हम कवर कर देंगे। तो 1 से 2 मिनट हो चुके थे। तो यहाँ पे देखिए टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। इसे इस तरह से करछी से दबा दबा के अगर हम चलाएंगे तो सारा अच्छे से प्याज में मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ देखिए टमाटर बिल्कुल अच्छे से गल गया है और प्याज के साथ ही अच्छे से मिल चुका है। तो अब हम डाल देंगे जो हमने दही और मसालों का पेस्ट तैयार किया था उसे। गैस के लो मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इसे शुरुआत में लगातार चलाते हुए हम भूनेंगे। वैसे मसालों के साथ दही को ऐड कर दिया है तो दही फटने का चांस नहीं है, फिर भी आप लगातार इसे कुछ सेकंड के लिए चलाते रहें। इसे तब तक भूनना है जब तक कि मसालों से ऑयल सेपरेट ना हो जाए। थोड़ी सी कसूरी मेथी हाथ से क्रश करके डाल देंगे, जिससे कि सब्जी का स्वाद और भी बढ़ जाएगा।
अब बस हमें इसे 1 से 2 मिनट और भून लेना है, जब तक कि ऑयल बिल्कुल सा अलग होता हुआ ना नज़र आए। तो यहाँ देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज का शिमला मिर्च, जिसको मैंने इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। तो शिमला मिर्च को हमें हल्का सा भून लेना है मसालों के साथ, ज़्यादा ओवर कुक हमें नहीं करना है शिमला मिर्च को, बस इसका कलर बरकरार रहे और इसमें एक अच्छा सा क्रंच रहे, तब तक हमें इसे बस 1 से 1.5 मिनट के लिए भून लेंगे। तो यहाँ देखिए शिमला मिर्च का कलर भी बिल्कुल वैसा ही है, बिल्कुल। अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे मैंने गर्म पानी का इस्तेमाल किया है। अब स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे, आधा चम्मच के लगभग गरम मसाला ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे ग्रेवी थोड़ी थिक लग रही है मुझे, अभी इसे 1 से 2 मिनट और उबालना है, तो थोड़ा सा पानी इस टाइम पे और डाल देंगे। और बिल्कुल बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम पे हम इसे 2 मिनट के लिए कवर कर देंगे, जब तक कि ग्रेवी में अच्छा सा उबाल ना आ जाए। तो यहाँ देखिए ग्रेवी में अच्छा सा उबाल आ चुका है और अब हम डालेंगे पनीर। तो 200 ग्राम का लगभग ये पनीर है, जिसे मैंने हल्दी और नमक डालकर हल्का सा सौटे कर लिया था। तो ये घर का बना हुआ बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा मीठा मीठा सा पनीर है। अगर इस तरह से घर में बना पनीर का इस्तेमाल करेंगे सब्जी बनाने के लिए तो उसका टेस्ट और भी बहुत ही बढ़िया आएगा। फाइनली हरा धनिया डाल देंगे। तो बहुत ज़्यादा हमें पनीर को चलाना नहीं है और ग्रेवी के साथ बहुत देर तक इसे उबालना नहीं है। बस हमारी सब्जी डन है। इसे सर्व करें और ऊपर से गार्निश करें हरा धनिया से। गर्मा गर्म रोटी, पराठे या नान के साथ इसे सर्व करें। होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thank you so much for watching.